Hey guys welcome back to my channel. तो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Electric Sharpener के बारे में, जो कि मेरे पास है। काफ़ी लोग मुझसे पूछ रहे थे इसके बारे में, तो मुझे लगा एक पर्टिकुलर वीडियो बना देता हूँ कि ये वर्थ बाइंग है या नहीं है, because मेरे पास सारे ब्रांड्स की पेंसिल्स हैं। तो ग्रेफाइट, चारकोल, Color pencils सारी मैं आपको शार्प करके दिखाऊंगा कि किस तरह शार्प हो पाती हैं, शार्प पॉइंट मिलता है या नहीं मिलता, और इसको मैं यूज़ करता हूँ या नहीं करता हूँ। पहले मैं आपको एक बार पेंसिल शार्प करके दिखा देता हूँ इससे, उसके बाद बात करते हैं। सो गाइस ये है मेरे पास Electric Sharpener जो कि है टीहो ब्रांड का, T I H O O. सो यहाँ से ये कुछ इस तरह से ओपन हो सकता है और यहाँ पे इसका सारा डस्ट रहेगा। और इसके अंदर दो sharpner हैं, एक यहाँ पे है एक यहाँ पे है, और इसमें दो होल हैं, एक छोटा है एक बड़ा है। ये मोटी पेंसिल्स के लिए और ये नॉर्मल पेंसिल होती है जो हमारी उसके लिए। तो दिखा देता हूँ मैं आपको पास से। सो ये दो sharpner है यहाँ पे, एक तो ये है एक ये है। सबसे ज़्यादा यूज़ होगा ये नॉर्मल वाला, ये तो कम ही पेंसिल होती है। तो चलो अब दिखाता हूँ किस तरह से हम इसको यूज़ करते हैं। इससे मैं सारे ब्रांड की पेंसिल को शार्प करूँगा। सो गाइस ये है मेरे पास सभी ब्रांड्स की डार्केस्ट पेंसिल, जिसको शार्प करने में थोड़ी दिक्कत आती है, टूटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो ये मेरे पास है यहाँ पे Faber Castell, Tombow, Artline, Hi Uni, Staedtler, Fengu, General, Kohinoor and Camlin. तो ये सारे डार्केस्ट हैं, ten B, eight B, six B. तो इन सभी को शार्प करके देखेंगे sharpner से किस तरह से हो पाती है। और उसके अलावा भी गाइस मेरे पास और पेंसिल्स हैं, जैसे कि स्टेडलर की Lomograph black, Faber Castell black matte और इबोनी, अप्सरा की ग्लास मार्किंग और अप्सरा की नॉर्मल वाली। तो इनको भी शार्प करके देखेंगे किस तरह शार्प हो पाती हैं। और गाइस मेरे पास दो चारकोल हैं जो कि मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ, तो इन दोनों को भी ट्राई करके देखेंगे, जो कि एक कैमलिन के सॉफ्ट और जनरल की सिक्स बी सॉफ्ट। तो ये दो भी शार्प करके देखेंगे। और गाइस कलर पेंसिल को भी शार्प करके देखेंगे, जो कि मेरे पास है Prismacolor, Staedtler, Doms, Faber Castell Polychromes और फैबर कैस्टल बी आई। तो इनको भी शार्प करके देखेंगे कि किस तरह शार्प हो पाती हैं। चलो गाइस स्टार्ट करते हैं हम नॉर्मल graphite pencil से। सो गाइस जो नॉर्मल वाला होल है ये वाला, इसमें ये सारी शार्प हो जाएंगी। सबसे पहले हम ट्राई करते हैं टॉम्बो। बस इसके अंदर डालना है और निकालना है, अपने आप ये शार्प कर देगा। सो गाइस टॉम्बो की तो काफ़ी अच्छे से शार्प हो गई है, बिल्कुल अच्छे से देखो शार्प पॉइंट मिला है। फैबर कैस्टल की छोटी हो गई है, तो इस पर मैं pencil extender लगा लेता हूँ। Now let's try Faber Castell nine thousand. तो इसका मैंने आगे से तोड़ लिया हल्का सा। सो गाइस ये भी काफ़ी अच्छे से शार्प हो गई है। Now let's try Hi Uni ten B. हल्का सा अंदर डाल के बस बाहर निकालना है, ये अपने आप बिल्कुल लॉन्ग पॉइंट कर देता गाइस, देखो। Now let's try Staedtler eight B. तो इस पर मुझे pencil extender लगाना पड़ेगा, छोटी हो गई है, तो pencil extender मैंने लगा लिया है। सो गाइस इसमें भी देखो कितना लॉन्ग पॉइंट मिला है। Now let's try वेनगू की नाइन बी। सो गाइस ये भी काफ़ी अच्छे से शार्प हो गई है। Now let's try General eight B. So guys दो तीन बार शार्प करने के बाद काफ़ी लॉन्ग पॉइंट इसमें भी मिल चुका है, बट टूटी नहीं है। Now let's try Kohinoor eight B.
सो गाइज ये हैं सभी ब्रांड की डार्केस्ट पेंसिल्स जो कि मैंने इस sharpner से शार्प की और बिल्कुल अच्छे से गाइज देखो काफ़ी अच्छे से, मतलब सब में सेम पॉइंट मिला है, एक बार भी कोई पेंसिल टूटी नहीं है और आगे से बिल्कुल शार्प पॉइंट मिला है, चाहे वो चीप पेंसिल हो चाहे वो एक्सपेंसिव हो। तो ये काफ़ी बढ़िया बात है। सो अब ट्राई करते हैं गाइज इन पेंसिल्स को। तो ये अप्सरा की नॉर्मल वाली है फोर बी। तो गाइज ग्लास मार्किंग ट्राई करते हैं, ये भी अप्सरा की है। वाह गाइज इसमें भी देखो कितना लॉन्ग पॉइंट मिला है। इसको शार्प करने में तो काफ़ी दिक्कत आती है वैसे। Faber Castell black matte try करते हैं। फैबर कैस्टल ब्लैक मैट भी काफ़ी अच्छे शार्प हो गए देखो। स्टेडलर की ब्लैक मार्स लोमोग्राफ ट्राई करते हैं, फोर बी है मेरे पास। ये भी गाइस काफ़ी स्मूथली शार्प हुई है देखो। ये है प्रिज्मा कलर की इबोनी, तो ये भी काफ़ी अच्छे से हो गई है। सो गाइस अब बारी आती है मेन पेंसिल्स की, जो कि सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है शार्प करने में, जो कि है चारकोल। मेरे पास है जनरल की सिक्स बी जो कि सबसे ज़्यादा सॉफ्ट होती है, और कैमलिन की सॉफ्ट वाली। तो ये तो ऑलरेडी शार्प है, मैं इसको थोड़ा सा आगे से तोड़ देता हूँ। सो गाइस इसको मैंने थोड़ा सा आगे से तोड़ लिया है और ये तो ऑलरेडी मैंने यूज़ कर लिया है। तो चलो अब शार्प करके देखते हैं कैसी शार्प हो पाती है। तो पहले मैं ट्राई कर रहा हूँ कैमलिन की soft. So guys charcoal pencil में भी काफ़ी अच्छे से बिल्कुल शार्प पॉइंट मिला है, टूटी नहीं पहली बार में तो। तो अब ट्राई करते हैं गाइस जनरल की सिक्स बी सॉफ्ट, ये तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, तो देखते हैं क्या होता है। ये तो टूट गई गाइस। और गाइस इसका जो sharpner है वो निकल जाता है, तो मैंने निकाल लिया बिकॉज इसके अंदर लेड फंस गई है देखो टूट के। चारकोल में बस यही पंगा होता है, तो इसको निकालना पड़ेगा अब। तो गाइस देखो मेरे टेबल का क्या हाल हो गया इसकी वजह से। सो गाइस sharpner तो मैंने लगा लिया है, एक बार और ट्राई करते हैं। डर लग रहा है गाइस <laughs> नहीं हो रहा गाइस। तो एक पेंसिल ही नहीं शार्प कर पा रहा है बस। तो गाइस ये ओनली इस पेंसिल को शार्प नहीं कर पाया, जो कि है जनरल की सिक्स बी, जो कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है। अब मैं नहीं करूँगा, बट जो कैमलिन की सॉफ्ट चारकोल है इसको काफ़ी अच्छे से इसने शार्प कर दिया देखो। सो अब ट्राई करते हैं गाइस कलर्ड पेंसिल्स, जो कि मेरे पास ये है। तो गाइस इसको तो काफ़ी अच्छे से शार्प कर दिया देखो, दोनों साइड से मैंने शार्प किया। Now let's try Doms. So guys Doms वाले भी काफ़ी अच्छे शार्प हो गए देखो। अब स्टेडलर ट्राई करते हैं, स्टेडलर लूना। तो गाइस स्टेडलर को भी काफ़ी अच्छे शार्प कर दिया देखो। अब ट्राई करते हैं गाइस प्रिज्मा कलर, जो कि सबसे ज़्यादा सॉफ्ट पेंसिल है। देखते हैं हो पाती नहीं हो पाती।
सो गाइस प्रिज्मा कलर भी बहुत अच्छे से एक ही बारी में शार्प हो गई है। सो अब लास्ट पेंसिल है मेरे पास फेबर कैस्टल पॉलीक्रोम्स, तो ट्राई करते हैं। सो गाइस ये भी काफ़ी अच्छे से शार्प हो गई है, देखो। सो गाइस ये हैं सभी कलर्ड पेंसिल्स जो काफ़ी अच्छे शार्प हो गई है, देखो। ओनली इस पेंसिल ने गाइस देखो क्या हाल कर दिया। तो यही मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग सा लगता है, इसीलिए मैं यूजली शार्पनर्स का यूज़ नहीं करता हूँ चारकोल के लिए।
सो गाइस जैसे कि आपने देखा सभी ब्रांड्स की पेंसिल, चाहे वो चीप हो चाहे वो एक्सपेंसिव हो, काफ़ी अच्छे से शार्प हो पा रही थी। बस एक में प्रॉब्लम आ रही थी जो कि है जनरल की सॉफ्ट, बहुत सॉफ्ट होती है। तो हाँ, मतलब sharpner काफ़ी बढ़िया, कोई पॉपुलर ब्रांड नहीं है जैसे कि डरवेंट वगैरह के आते हैं और भी काफ़ी पॉपुलर ब्रांड्स के आते हैं, तो ये कोई पॉपुलर नहीं है, बट फिर भी काफ़ी अच्छे से सारी पेंसिल को शार्प कर रहा है। तो उस चीज़ में कोई वो बात नहीं है कि क्वालिटी ख़राब है, अच्छे से शार्प नहीं हो पाता है। तो अब बात करते हैं गाइस कि मैं इसको यूज़ करता हूँ या नहीं करता हूँ। तो आपने देखा होगा मैं तो यूज़ करता हूँ टॉम्बो वाला, बिकॉज इसमें एक प्रॉब्लम है, शार्प तो काफ़ी अच्छे से करता है सारी पेंसिल्स। जैसे हम इसमें पेंसिल डालते हैं ना, मतलब आप जितनी पेंसिल यूज़ करोगे ना, आधी पेंसिल यूज़ कर पाओगे, आधी तो इसके अंदर शार्प हो जाएगी, क्योंकि जल्दी जल्दी शार्प करता है, हमको जल्दी जल्दी निकालना पड़ता है, तो वो टाइम ही आपकी अच्छी होनी चाहिए। तो हाँ, पेंसिल्स में वेस्ट बहुत होती है, इसीलिए मैं इसको यूज़ नहीं करता हूँ, इसलिए मैं नॉर्मल टॉम्बो का sharpner यूज़ करता हूँ। तो अगर आपको जल्दी जल्दी शार्प पॉइंट चाहिए या फिर आपको जल्दी जल्दी मतलब एकदम से शार्प करना इस तरह से अच्छा लगता है तो आप इसको परचेज कर सकते हैं। अदरवाइज़ तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, बिकॉज बहुत ज़्यादा पेंसिल वेस्ट होती है, एक्सपेंसिव एक्सपेंसिव पेंसिल हम यूज़ करते हैं, तो अगर इतनी ज़्यादा वेस्ट होगी तो सही नहीं है, इसीलिए मैं इसको अवॉइड करता हूँ। तो हाँ गाइस, बस यही सीन है इस sharpner का। sharpner बहुत तगड़ा है बट पेंसिल बहुत वेस्ट होती है गाइस। <laughs> तो हाँ guys, I hope you enjoyed this video. पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं जल्दी ही तरह किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए do practice, do improve, take care and thank you so much for watching.